हेलो गाइस आप सभी का बाला किरो सोय यूटूब चैनल पर स्वागत है आज की रेस्पी है मटर और सोयाबीन की बड़ी के पुलाव बनाना तो आएए स्टार्ट करते हैं मटर और सोयाबीन की पुलाव बनाना मटर और सोया बीन की पुलाव बनाने के लिए ये हमने मटर लिये हैं ये हमने एक बड़ी कटोरी मटर लिये हैं सोया बीन ली है इसको हमने गरम पानी में भिगो लिया था और अच्छे से पानी को निचोड दिया है दो हरी मिर्च को मैंने बारिक टुकडों में कट कर लिया है एक अध्रे के टुकडे को भी मैंने कद्दुकस कर लिया है नमक स्वादे नुसार लिया है और ये मैंने लाल मिर्ची पोडर ली है ये देगी मिर्च पोडर है ये मैंने एक चमच ली है और ये एक चमच मैंने जीरा लिया है, दो मोटी इलाई चिली है, और ये खुब सारा धनिया, दो बड़े टिमाटर को मैंने कट कर लिया है, और ये मैंने एक गिलास चावल लिये हैं, जिसको मैंने 15 से 20 मिनट के लिए विगो दिया था, और इसका पानी निकाल लिया है, तो आई ये बनाते हैं पुलाव, मैंने एक उक कर लिया है, अब मैं इसके अंदर ओयल डालूँगी, मैं यहां मस्टर ओयल का प्रियोग कर रही हूँ, ओयल हमारा गरम हो चुका है, अब मैं इसमें दो मोटी इलाई ची और ये जीरा डाल दूँगी, साथ ही ये मैं अगर चटक चुका है, अब मैं इसमें दो मुझा दूँगी, अब ये हाई निश्ट भी डाल दूँगी अब मैं इसमें ये बेजी निश पौडर नामा अब ये अच्छे से बेक पर रेकिन अब मैं इसके अंदर ये मटर के जाने डाल दूँगी साथ ही मैं ये सोयादीन की बड़ी भी डाल देते हूं इसमें इन्हें मैं थोड़ा सा भूने दूँगी अब मैं इसके अंदर हरा दुनिया डाल दूँगी मैंने ये खुच सारा दुनिया ले लिया है ये दूब मैं सिंपल तरीके से बता रही हूं आपको मतर और सोयादीन की बड़ियों के उलाव अब मैं इसके अंदर राइस डाल दूँगी और इसे इच्छे से निक्स कर दूँगी अब मैं इसके अंदर पानी डालूँगी ये मैंने एक गिलास पानी दे लिया है और ये हमने दो गिलास पानी डाल दियें इसमें और अब मैं इस कुकर को बंद कर दूँगी और एक विशल आने का हम इंतजार करेंगे और ये हमने पानी करेंगे इसके इसे अंदे लिए पानी ये ये लिए भोगगी